नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे टोटल 150 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में जो कि आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं टेट और सीटेट के। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं ये कौन कौन से 150 प्रश्न हैं जो पिछले कई सारे टेट और सीटेट के एग्जाम में पूछे गए हैं। और देखिए, जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल आइकॉन है, ठीक है, बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना आपको, इससे मेरे सभी वीडियोस का अगले जितने भी मैं वीडियोस अपलोड करूँगा उनका जो है नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और देखिए, वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो वीडियो को अभी लाइक कर दिए और इसको जो है वीडियो को देखने के बाद इसको शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। देखिए, पहला प्रश्न आपका है, निम्न में से यह कथन किसका है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? तो देखिए, ये कथन है आपका arastu का। arastu ने कहा था कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। और तीसरा प्रश्न है, आपसी संबंध का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो देखिए, जो आपसी संबंध है इसका शाब्दिक अर्थ होता है प्रत्येक परिस्थिति में एक दूसरे के साथ रहना। और चौथा प्रश्न है, पारिवारिक संबंधों को मजबूत किया जा सकता है। तो देखिए, ऐसे ही चार विकल्प आपको एग्जाम में मिलते हैं। तो देखिए, इसमें जो सही विकल्प है ये आपका विकल्प ए है, ठीक है। पारिवारिक संबंधों को जो है आपसी मतभेदों को दूर करके जो है मजबूत किया जा सकता है। और पांचवा प्रश्न है, निम्न में से एकल परिवार का एक गुण है। तो देखिए, एकल परिवार का एक गुण बताना है। तो देखिए, इसमें जो आपका विकल्प सी है, ठीक है, ये जो है आपका सही आंसर है। व्यक्तित्व के विकास का जो है अवसर, ये आपका एकल परिवार का एक गुण होता है। और छठा प्रश्न है, निम्न में से संयुक्त परिवार का एक गुण नहीं है। तो देखिए, आपको बताना है कि संयुक्त परिवार का कौन सा गुण नहीं होता है। तो ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, ये भी प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है। देखिए, कृषि व्यवस्था के लिए उपयुक्त होता है संयुक्त परिवार, क्योंकि कई सारे लोग रहेंगे तो श्रम का विभाजन हो जाएगा, आराम से जो है कृषि हो जाएगी। शासन व्यवस्था का एक छोटा स्वरूप उसमें देखने को मिलता है, ये भी विकल्प सही है। आलस्य का अभाव, ये विकल्प आपका गलत होगा। श्रम विभाजन की सुविधा मिलती है आपको संयुक्त परिवार में, ये विकल्प सही होगा, ठीक है। यानी कि इसका जो विकल्प सी है ये जो है एक गुण नहीं होगा आपका संयुक्त परिवार का, ठीक है। और सातवां प्रश्न है, निम्न में से परिवार किसका एक संघ है? तो देखिए, परिवार जो होता है ये आपका दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति का एक संघ होता है। और आठवां प्रश्न है, निम्न में से सामाजिक जीवन का आधार क्या है? तो देखिए, सामाजिक जीवन का जो आधार होता है ये अनुशासन होता है, सहयोग होता है और सहिष्णुता, यानी कि विकल्प डी सही होगा। सामाजिक जीवन का आधार जो है अनुशासन, सहयोग और सहिष्णुता तीन होते हैं, ठीक है। और नौवां प्रश्न है, निम्न में से किस रूप में किसी व्यक्ति की मनोदशा पर पारिवारिक वातावरण का प्रभाव पड़ता है? तो देखिए, ये पड़ता है शारीरिक विकास के रूप में, मानसिक विकास के रूप में भी और चरित्र विकास के रूप में भी, यानी कि विकल्प डी सही होगा। और दसवां प्रश्न है, निम्न में से परिवार का एक प्रकार है। तो देखिए, परिवार के प्रकार के बारे में ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए, पितृवंशी, विवाह पद्धति, निवास स्थल, ठीक है, ये सभी जो है परिवार का एक प्रकार है।
और ग्यारहवां प्रश्न है, शारदा एक्ट का संबंध निम्न में से किससे है? तो देखिए शारदा एक्ट जो है इसका संबंध है आपका बाल विवाह से। और बारहवां प्रश्न है, निम्न में से बाल विवाह का एक प्रमुख कारण नहीं है। तो देखिए बाल विवाह का जो प्रमुख कारण नहीं है ये आपका है एकल परिवार, ठीक है। बाकी हिंदू धर्मशास्त्र, अशिक्षा, स्त्रियों की निम्न दशा जो है ये सभी बाल विवाह के प्रमुख कारण हैं, ठीक है। तो इसका विकल्प बी सही हो जाएगा। और तेरहवां प्रश्न है, निम्न में बाल विवाह से उत्पन्न प्रमुख समस्या है। तो देखिए बाल विवाह से उत्पन्न समस्याएं ये तीन होंगी, जनसंख्या में वृद्धि होगी बाल विवाह से, और बाल विवाह से शिक्षा में बाधकता भी आती है, बाल विवाह से महिला मृत्यु दर जो है इसमें वृद्धि भी होती है, ठीक है। यानी कि इसका विकल्प डी सही होगा कि बाल विवाह से जो है जनसंख्या वृद्धि होगी, शिक्षा में बाधकता आएगी और महिला मृत्यु दर में भी वृद्धि होगी। और चौदहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एक सामाजिक बुराई है? तो देखिए सामाजिक बुराई के बारे में बात हो रही है, तो देखिए बाल विवाह जो है ये सामाजिक बुराई है आपका, दहेज प्रथा भी आपकी सामाजिक बुराई है, बाल श्रम भी जो है ये सामाजिक बुराई है, ठीक है। यानी कि चौदहवें प्रश्न का जो विकल्प डी है ये सही हो जाएगा। और पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से भारत की उन्नति में प्रमुख अवरोधक है। तो देखिए भारत की उन्नति में जो है जाति प्रथा भी अवरोधक है, दहेज प्रथा भी अवरोधक है, बाल विवाह भी अवरोधक है, ठीक है। यानी कि ये सभी जो है भारत की उन्नति में प्रमुख अवरोधक हैं। और सोलहवां प्रश्न है, कम आयु में धूम्रपान करने का प्रमुख कारण क्या है? तो देखिए कम आयु में धूम्र धूम्रपान करने का जो प्रमुख कारण है ये आपका है अशिक्षा, पारिवारिक कलह और ढीला प्रशासन, ठीक है। यानी कि इसका भी विकल्प डी सही हो जाएगा कि कम उम्र में धूम धूम्रपान करने का जो प्रमुख कारण यह है अशिक्षा, पारिवारिक कलह और ढीला प्रशासन। सत्रहवां प्रश्न है, धूम्रपान क्यों किसी देश की प्रगति में अवरोधक है? तो आइए चारों विकल्प देखते हैं कौन सा विकल्प सही है इनमें से। देखिए विकल्प ए है, देश में अच्छे श्रम का विकास संभव नहीं है धूम्रपान से, तो ये बिल्कुल सही है। विकल्प बी है, देश के विकास पर धूम्रपान का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो देखिए ये बिल्कुल गलत कहा इन्होंने, धूम्रपान जो है इससे देश के विकास में प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। और विकल्प सी आपका है, धूम्रपान कम होने से देश की आय कम हो जाएगी, तो देखिए ये जो है बिल्कुल स्वार्थ वाली चीज़ हो गई कि अगर इनका कहना मतलब ये है कि हम सिगरेट बेच भिजवाएंगे, ठीक है, भारत में, तो भारत में क्या होगा, सिगरेट पे टैक्स लगेगा और उससे जो है देश को आय होगी, ठीक है। और सिगरेट पे अगर प्रतिबंध लग गया, धूम्रपान पे प्रतिबंध लग गया, तो देश की इनकम कम हो जाएगी। तो देखिए लोगों को क्षति पहुंचाकर, ठीक है, यानी कि स्वास्थ्य को क्षति पहुंचाकर जो है पैसा कमाना जो है बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो इसका जो विकल्प सी है ये भी गलत हो जाएगा। और विकल्प डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए एक विकल्प पहले ही हमारा सही हो चुका है, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प ए, ठीक है, देश में अच्छे श्रम का विकास संभव नहीं है धूम्रपान से। और अठारहवां प्रश्न है, सरकारी एवं निजी कार्यालयों में धूम्रपान पर प्रतिबंध कब लगाया गया था? तो देखिए ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा चुका है। तो देखिए ये लगाया गया था 2 अक्टूबर 2008 से। 2 अक्टूबर 2008 से सरकारी एवं निजी कार्यालयों में धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाया गया था।
उन्नीसवां प्रश्न है, परिवार निर्माण हेतु क्या चीज़ आवश्यक है? तो देखिए परिवार का जो निर्माण है इसके लिए आवश्यक है आपका पति पत्नी, ठीक है। पति पत्नी जो है ये रहेंगे कंबाइंड, तभी तो परिवार बनेगा। और बीसवां प्रश्न है, जिस परिवार में एक पुरुष की एक से अधिक पत्नी हो वो परिवार कैसा होगा? तो देखिए अगर कोई व्यक्ति जो है एक से अधिक विवाह करता है, यानी कि वहाँ पे जो है बहु विवाह की परंपरा उस परिवार में, ठीक है, तो ये जो है बहु विवाह परिवार हो जाएगा। तो याद रखना है कि जिस परिवार में एक पुरुष की एक से अधिक पत्नी हो वो जो है बहु विवाह परिवार होगा। और इक्कीसवां प्रश्न है, परिवार निर्माण का दायित्व होता है। तो देखिए परिवार निर्माण का जो दायित्व होता है ये होता है पति पत्नी का, ठीक है। यही विकल्प आपको एग्जाम में भी ठीक करना है, यही आपका जो आपका सीबीएसई है ये मानता है, ठीक है। तो परिवार निर्माण का दायित्व जो होता है ये पति पत्नी का होता है। बाईसवां प्रश्न है, समाज का निर्माता किसे बनाता है? तो देखिए समाज का जो निर्माता है ये बनाता है व्यक्ति को, ठीक है। व्यक्ति जो है ये समाज का निर्माता होता है। और तेईसवां प्रश्न है, समाज निम्न में से किस पर आश्रित है? तो देखिए समाज जो है ये आपका आश्रित है व्यक्ति पर। और चौबीसवां प्रश्न है, सहयोगी परिवार का एक प्रमुख गुण है। तो देखिए सहयोगी परिवार जो होता है इसका एक प्रमुख गुण होता है पति पत्नी के मध्य रक्त संबंध का ना होना, ठीक है। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा। और पच्चीसवां प्रश्न है, पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो देखिए पारिस्थितिकी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था अर्नेस्ट हैकल ने, ठीक है। ये पॉइंट याद रखना है। ये देखिए जो आपका प्राइमरी का टेट होता है उसमें पर्यावरण के जो प्रश्न आते हैं, ठीक है, उसमें बार बार पूछा जाता है। तो देखिए इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है। अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रश्न संख्या छब्बीस है, ठीक है। और प्रश्न संख्या छब्बीस के बाद से जो है आपको फिर एनवायरनमेंट के कुछ प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। और ये भी सभी प्रश्न जो है एग्जाम में पूछे गए हैं, तो अगला वीडियो देखना मत भूलिएगा, ठीक है। तो उसको मैं अभी कुछ देर बाद अपलोड कर देता हूँ।